हाय एवरीवन, सबसे पहले तो आपको बहुत बहुत बधाई कि आपने HTML का पूरा सेक्शन कंप्लीट किया और आप यहाँ तक आ पाए CSS तक। सब लोग ऐसा नहीं कर पाते हैं, वो लोग स्टार्ट करते हैं, स्टार्टिंग में मोटिवेशन बहुत ज़्यादा होता है, स्टार्टिंग के एक दो वीडियोस देखते हैं फिर छोड़ देते हैं, एनर्जी कम हो जाती है। आप यहाँ तक आ पाए इसका मतलब आपकी बहुत सीरियस हैं, ठीक। तो अब हम लोग CSS के नई दुनिया में स्टार्ट कर चुके हैं और मैंने टी शर्ट एक पहन ली है, मंगा ली है टी शर्ट CSS के लिए। हालांकि HTML की जब मैं वीडियोस बना रहा था उस टाइम पे HTML का मुझे कोई अच्छा टी शर्ट नहीं मिला था, तो मैं रिएक्ट का ही टी शर्ट पहन के HTML की वीडियोस बना दिया, ठीक। तो अभी CSS के लिए एक टी शर्ट मैंने मंगाई है, इसमें लिखा है CSS is awesome. Actual में इसका जो भी मतलब है थोड़ा सा अजीब सा लग रहा होगा, ये यहाँ तक बॉक्स है फिर उसके आगे Awesome ये निकल के गया है। एक्चुअल में एक व्यंग है CSS के ऊपर, ठीक। एक व्यंग बोलो या मीम बोलो, CSS के ऊपर लोगों ने मीम बनाया कि CSS ऐसा होता है, लेकिन हम लोग समझेंगे कि ये ऐसा क्यों होता है एक्चुअल में, ठीक। लोगों का मतलब ये मीम का कहने का मतलब ये है कि हम लोग का अगर कोई इतना बड़ा बॉक्स है, ठीक, तो हमारा text उसके बाहर चला जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं होता। ये तुम्हारी गलती है जो तुमने बॉक्स दिया है ना, जो बनाते हैं वो लोग, जो जिसने भी ये बॉक्स की विड्थ दी है ये उसकी गलती है, और ये CSS की खूबसूरती है कि उसने उस जो भी तुम्हारा text उस बॉक्स के बाहर जा रहा था उसको CSS ने कट नहीं किया, वो दिखा रहा है अभी तुम्हारे text को। इसका मतलब कि वो तुम्हारे text को गायब नहीं कर रहा है, ठीक। ये गलती तुम्हारी थी कि तुमने बॉक्स दे दिया। तो हम लोग इसको एज अ व्यंग की तरह ना लेके इसको एज अ कॉम्प्लीमेंट लेंगे। हम लोग इसको समझेंगे कि ये CSS एक्चुअल में Awesome है, ये तुम्हारे तुम्हारा जो कारनामा किया था तुमने इतनी सी विड्थ दे दी थी, इस इसको मतलब उसने ऑटोमेटिक उसको हाइड नहीं किया, उसने वो दिखा रहा है यूज़र को। यूज़र जब उसको यूज़ करेगा तो उसको पढ़ने में आएगा कि क्या लिखा है, ठीक। तो इसके ऊपर में जब हम लोग इस टॉपिक पे पहुंचेंगे, एक्चुअल में ओवरफ्लो का कॉन्सेप्ट होता है CSS में, जब उस टॉपिक पे पहुंचेंगे हम लोग तब उस इस इस पर्टिकुलर मीम पर ही मैं एक फुल ब्लोन वीडियो बनाऊंगा, पूरी कंप्लीट वीडियो होगी 10-15 मिनट की, इसके ऊपर एक्सप्लेन करूंगा कि ऐसा क्यों होता है और ये अच्छे के लिए ही होता है, ठीक। तो ये जो भी जिसने भी मीम बनाया था CSS का मजाक उड़ाने के लिए, हम लोग ये प्रूव कर देंगे कि ये CSS की कमी नहीं है, CSS की खूबसूरती है जो ऐसा कर रहा है, ठीक। तो ये तो हो गया इस मीम के बारे में और इस टी शर्ट के बारे में। अगर हम लोग अपने ब्राउजर में आके CSS is awesome search करेंगे तो देखो क्या दिखता है। तो ये देखो वही सेम चीज आ गया जैसे यहाँ पे था, ठीक। अब इमेजेस वाले सेक्शन में अगर जाएंगे तो ये देखो यहाँ पर ये इसके CSS Awesome का ऐसे ही कप मिलता है, बहुत कुछ होता है। और ये वाली टी शर्ट मैंने ऑर्डर करी थी, ये अमेज़ोन से मैंने ऑर्डर करी थी, तो ये वाली टी शर्ट मैं अभी पहन रहा हूँ। तो ये तो हो गई मीम की बात, ठीक। अब हम लोग देखते हैं CSS एक्चुअल में होता क्या है। तो CSS का फुल फॉर्म होता है कैस्केडिंग स्टाइल शीट, ठीक। तो कैस्केडिंग का मतलब हम लोग नई वीडियो में, दूसरे वीडियो में समझेंगे, ठीक। वो थोड़ा सा आ, मतलब हल्का सा एडवांस चीज़ है कैस्केडिंग, ठीक। कैस्केड का मतलब क्या होता है वो आगे आने वाली वीडियो में हम लोग समझेंगे, जब थोड़ा सा CSS से कंफर्टेबल हो जाएंगे। अभी स्टाइल शीट का मतलब समझ लेते हैं। तो स्टाइल शीट नाम सुन के ही लगता है कि स्टाइल्स बताता है, स्टाइल्स की एक शीट, एक लिस्ट, ठीक। तो स्टाइल शीट का मतलब होता है कि हम लोग अपने webpage को कुछ कलर देना चाहते हैं, कुछ टेक्स्ट का कलर देना चाहते हैं, कुछ मतलब पोजीशन करना चाहते हैं, इस ये हमारा इमेज यहाँ रहेगा, टेक्स्ट इधर रहेगा। तो वो सब जब हम लोग को करना होता है तो हम लोग CSS यूज़ करते हैं, ठीक। अभी हम लोगों ने HTML का यूज़ करके अपना पूरा कंटेंट बना लिया, पूरा स्ट्रक्चर बना लिया, एक के बाद एक इमेज। मान लो कि मुझे इमेज साइड बाय साइड रखनी है, इधर इमेज इधर टेक्स्ट, ठीक। तो ये सब हम लोग HTML से नहीं कर सकते हैं, ठीक। ये सब हम लोग को करने के लिए हमें CSS की ज़रूरत पड़ेगी और हमें अलग अलग कलर्स देने हैं, अलग टेक्स्ट कलर देना है, फॉन्ट फॉन्ट अलग तरह का देना है, जैसे मान लो कर्सिव फॉन्ट तुम्हें देना है या और किसी तरह का फॉन्ट स्टाइल देना है, तो वो सब कुछ हम लोग CSS का यूज़ करके करते हैं। इसको बोलते हैं स्टाइल शीट। तो हम लोग एक फाइल बनाते हैं और उसको अपने आ, अपने HTML में इंक्लूड कर लेते हैं। फिर वहाँ पे जो भी हम लोग बताते हैं कि इस चीज़ का कलर ऐसा रहेगा, वो सब कुछ हमारे webpage पे अप्लाई होता है। तो चलो हम लोग अपना प्रोजेक्ट बनाते हैं एक CSS का छोटा सा, और वहाँ पे करके हम लोग देखते हैं कि कैसे हम लोग CSS को लिख सकते हैं और CSS का यूज़ करके अपने पेज को स्टाइल कर सकते हैं। तो ये बहुत अच्छा होने वाला है। अभी तक हम लोगों ने केवल HTML देखा था और उसमें ज़्यादा कुछ फन नहीं था, बहुत बेसिक चीज़ें थी, बहुत मतलब बोरिंग सा टेक्स्ट था, बोरिंग सी इमेज थी, ठीक। अब CSS जब यूज़ करेंगे तो एक्चुअल डेवलपमेंट स्टार्ट होगा, यहाँ से एक्चुअल डेवलपमेंट स्टार्ट होता है, ठीक। तुम केवल HTML और CSS सीख कर भी जॉब पा सकते हो। ऐसी जॉब्स होती हैं जहाँ पे तुम केवल एज अ UI designer काम करते हो, वहाँ पे तुम्हें केवल डिज़ाइंस मिल जाएंगी और तुम्हें उन डिज़ाइंस को वेबसाइट्स में कन्वर्ट करना होगा HTML और CSS लिख के। तो जब हम लोग CSS सीखेंगे तो बहुत मजा आएगा। कोई भी वेबसाइट हम लोग इंटरनेट पे देखेंगे उसको क्लोन कर सकेंगे एकदम वैसे ही जैसे वो दिख रही है, एकदम हमारी वेबसाइट वैसे दिखेगी। तो चलो स्टार्ट करते हैं, अपने फोल्डर में आ जाते हैं, ज़्यादा वेट नहीं करवाता हूँ मैं, और स्टार्ट करते हैं हम लोग। तो यहाँ पे अगेन मैंने अपने फोल्डर का स्ट्रक्चर चेंज कर दिया है, बहुत ज़्यादा फोल्डर्स हो गए थे फालतू में, मैंने फोल्डर्स अभी ही क्रिएट कर दिए थे, रिएक्ट, जावास्क्रिप्ट का और ये सब CSS का भी ऑलरेडी क्रिएट कर दिया था, तो मैंने वो सब डिलीट कर दिया है क्योंकि आ, वो सब अभी हम लोग नहीं पढ़ रहे हैं, तो फालतू में फोल्डर यहाँ पे क्यों रखना। तो यहाँ पे मैं CSS का अब फोल्डर क्रिएट करने जा रहा हूँ। यहाँ पे CSS का एक फोल्डर क्रिएट कर देता हूँ। आप लोग भी जहाँ पे भी HTML का फोल्डर्स क्रिएट कर रहे थे उसी के साइड में CSS का एक फोल्डर क्रिएट कर लीजिए। अब CSS जो भी हम लोग पढ़ेंगे वो इस पर्टिकुलर फोल्डर के अंदर, CSS फोल्डर के अंदर हम लोग यहाँ पे उसकी प्रोजेक्ट्स की, उसके लेसन्स की या प्रोजेक्ट्स की हम लोग वहाँ पे फाइल्स रखेंगे। तो यहाँ पर मैं एक फोल्डर क्रिएट कर लेता हूँ नया, जीरो जीरो अंडरस्कोर, ये मेरा कन्वेंशन रहेगा हमेशा, CSS intro. आप कुछ भी नाम दे दीजिए, इंट्रोडक्शन टू CSS या CSS intro, थोड़ा सा छोटा है इसीलिए मैंने CSS intro दे दिया है। अब इसको राइट क्लिक करके ओपन विथ vscode कर लेंगे। अच्छा, अगर आपके इसमें राइट क्लिक करके ओपन विथ vscode का ऑप्शन नहीं आ रहा है तो आप क्या कर सकते हैं, एक बार vscode को डाउनलोड करके फिर से इंस्टॉल करिए और वहाँ पे जितने भी टिक मार्क्स दिख, दिखाई पड़े इंस्टॉल करते टाइम सबको टिक टिक कर दीजिए। सबको टिक टिक कर देंगे तो ये सारे ऑप्शंस आ जाएंगे। अभी अगर नहीं आ रहे हैं तो, अगर आ रहे हैं तब तो अच्छी बात है, कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। तो ये मेरा vscode में खुल गया है। अब CSS स्टार्ट करने से पहले हम लोग एक तो एक्सटेंशंस इंस्टॉल कर लेते हैं ताकि हम लोग का vscode थोड़ा सा सुंदर दिखे, थोड़ा सा और अच्छा दिखे। मैं हमेशा उसको अपने प्रोजेक्ट्स में, अपने सेटअप में हमेशा यूज़ करता हूँ। वो दो एक्सटेंशंस हैं, उनको हम लोग इंस्टॉल कर लेते हैं। तो एक है एटम वन डार्क प्रो, और इंस्टॉल करने से पहले एक बार एक बार हम लोग एक फाइल क्रिएट कर लेते हैं, एक एक मिनट, ताकि तुरंत डिफरेंस दिखे क्या ये जो एक्सटेंशंस हैं वो डिफरेंस क्या लेके आ रहे हैं। तो मैं अगर index.html नाम से फाइल क्रिएट करता हूँ और एक्सक्लेमेशन मार्क दबा के टैब कर देता हूँ तो मेरा कोड का कलर अभी कुछ ऐसा है, ब्लू कलर में है और फिर ये सब हल्का रेडिश कलर में है। तो अभी मैं फिर से आके यहाँ पे एक्सटेंशन इंस्टॉल करता हूँ, एटम वन डार्क प्रो, ठीक। तो ये वाला एक्सटेंशन मैं यूज़ करता हूँ, एटम वन डार्क प्रो। तो इसको इंस्टॉल करने से अभी देखना क्या होगा, ये मैं इंस्टॉल कर रहा हूँ और जैसे ही इंस्टॉल हो गया वो, फिर ये पूछ रहा है, इसमें कई सारी थीम्स आती हैं, ठीक, कलर्स की कई सारी थीम है, तो ये पहला ही सेलेक्ट कर लो, एटम वन वन डार्क प्रो, ठीक। तो ये वन डार्क प्रो मैंने सेलेक्ट कर लिया। अब ये देखो मेरे कोड का कलर एकदम से चेंज हो गया, ठीक। तो ये थोड़ा सा मुझे अच्छा लगता है, आपको अगर कुछ दूसरा कलर अच्छा लगता है वो कर सकते हैं, मैं यही यूज़ करता हूँ, ठीक। तो ये तो हो गया एक एक्सटेंशन जो कि हमारे कोड को हल्का सा कलरीफाई कर देता है, थोड़ा सा सुंदर दिखाता है। और जो दूसरा एक्सटेंशन हम लोग इंस्टॉल करेंगे वो होगा मटेरियल आइकॉन। उससे क्या होगा, हमारी जो फाइल्स हैं इनका थोड़ा सा अच्छे से आइकन आएगा, ठीक। तो अभी हम लोग का ऐसा कुछ आ रहा है आइकन, ये ध्यान से देख लो, HTML का आइकन ऐसा है, ठीक। अगर मैं यहाँ पे CSS की फाइल जल्दी से बना दूं, कोई भी नाम दे दो तुम, मैं style.css दे देता हूँ, ठीक। तो ऐसा आ रहा है, ठीक। अभी देखना मैं एक्सटेंशन इंस्टॉल करूंगा मटेरियल आइकन। देखो मटेरियल मैंने लिखा, मटेरियल आइकन वाला ये, एक्सटेंशन आ गया, इसको इंस्टॉल कर लेंगे। अभी देखना इधर भी एक्सटेंशन के द्वारा ये आइकन चेंज हो जाएगा। अभी देखो जैसे इंस्टॉल करोगे ये भी पूछेगा कौन सा आइकन तुम चूज करना चाहते हो, बाय डिफॉल्ट ये होता है। और फिर हम लोग को सेलेक्ट कर लेना है मटेरियल आइकन थीम। तो ये मैंने कर लिया। अब देखो इसका आइकन चेंज हो गया है, HTML का आइकन कुछ ऐसा हो गया और CSS का आइकन ऐसा हो गया है। तो ये थोड़ा सा एक्चुअल में इन लोग का जो आइकन होता है HTML का आइकन, जैसे अगर इंटरनेट पे जाके सर्च करोगे HTML and CSS, HTML and CSS, तो देखो ये ये सारे आइकन, HTML का आइकन ये है और CSS का आइकन ये है, तो वही सारे आइकन्स इसमें भी आ जाते हैं। ऐसे ही जावास्क्रिप्ट का भी आइकन आएगा। तो जो डिफ़ॉल्ट जो आइकन्स होते हैं वो उतने अच्छे नहीं लगते हैं। तो हम लोग ये इसीलिए इंस्टॉल कर रहे हैं ताकि हम लोग अब CSS करने जा रहे हैं, अपने webpage को स्टाइल करेंगे, उसको अच्छा सा कलर देंगे, अच्छा सा text देंगे। तो उससे पहले हम लोग अपना vscode का जो एडिटर है, vscode editor है, उसको ही हम लोग सुंदर थोड़ा सा बना लें ताकि डेवलपमेंट करने में थोड़ी सी अच्छी फीलिंग आए, अच्छा लगे। तो इसलिए हमने ये एक्सटेंशन, ये दो एक्सटेंशन इंस्टॉल कर लिए हैं। ठीक, अब हम लोग स्टार्ट करेंगे CSS इंट्रोड्यूस करना है और CSS को लिखना। तो पहले यहाँ पे लिख देते हैं हेलो वर्ल्ड। ठीक, H1 एक लिखता हूँ मैं, H1 hello world. मैं हर बार H1 लिखता हूँ, लेकिन कोई ज़रूरी नहीं है H1 लिखना, आप कुछ भी लिख सकते हैं, P tag या H1, H2, H3 कुछ भी। ठीक, मैंने लिख दिया हेलो। ये H1 लिखने से थोड़ा सा बाय डिफॉल्ट बड़ा आ जाता है text, तो हेलो वर्ल्ड, ठीक, कैपिटल भी कर, इसको भी कैपिटल कर देते हैं। हेलो वर्ल्ड मैंने लिख दिया। अब इसको मैं राइट क्लिक करके ओपन विथ vscode कर लूँगा। तो अभी तक हम लोगों ने जितना देखा ये तो उतना ही है, अभी यहाँ पे CSS कुछ है नहीं। तो CSS का यूज़ करके हम लोग इसमें कलर्स दे सकते हैं, बैकग्राउंड कलर दे सकते हैं, इसका फॉन्ट का स्टाइल चेंज कर सकते हैं, बहुत कुछ कर सकते हैं। फॉन्ट को मोटा और पतला कर सकते हैं, वेट जो font-weight है, ठीक, तो मतलब सभी काफ़ी भारी भारी लग रहा है, इसको हल्का सा पतला भी कर सकते हैं। तो वो सब कुछ हम लोग इसी वीडियो में करेंगे। तो बेसिकली हम लोग HTML में हम लोग CSS को तीन तरह से लिख सकते हैं। ठीक, हमारा जो webpage होता है वो मेनली HTML ही होता है, उसमें हम लोग अलग से ऐड करते हैं CSS स्टाइल करने के लिए, जावास्क्रिप्ट ऐड करते हैं फंक्शनैलिटी देने के लिए। तो जो मेन चीज़ है, जो हमारे webpage की जान है, जो उसका दिल है, हार्ट है, जिगर है, जो भी बोलो, वो HTML ही होता है। उसमें हम लोग स्टाइल करने के लिए CSS देते हैं, फंक्शनैलिटी के लिए जावास्क्रिप्ट देते हैं, और भी फिर बहुत चीज़ें अलग अलग तर, अलग अलग जगह से लाके उसमें डालते हैं। मेन चीज़ तो HTML ही होता है। जब भी CSS लिखेंगे उसको अगर बाहर लिखेंगे तो भी अपने HTML में ही लेके आएंगे, अगर अंदर लिखेंगे तो तो HTML के अंदर ही रहेगा। ठीक, तो CSS को तीन तरह से लिख सकते हैं। फर्स्ट इनलाइन CSS, ठीक, इनलाइन, अब देखो इनलाइन में तो मैं आप एग्जांपल दिखाता हूँ। ऐसे हम लोगों ने लास्ट वीडियोस में HTML सीखते टाइम कुछ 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 थोड़ा बहुत CSS मैंने यूज़ किया था और मैंने बोला था अभी के लिए इग्नोर कर दो, अभी मतलब बस इतना ही लिख दो, ये काम करेगा, बाकी जब हम लोग CSS में पहुंचेंगे तो हम लोग इस पर अच्छे से डिस्कस करेंगे क्या होता है क्या होता है, और फिर आपको प्रॉपर्टीज़ अपने आप याद हो जाएंगी। तो ये देखो, ये होता है इनलाइन CSS जो कि हम लोग HTML टैग के अंदर ही देते हैं। तो उस पर होता है हर एक HTML पे, हम लोगों ने ग्लोबल एट्रीब्यूट्स में देखा था कि हर एक HTML एलिमेंट के ऊपर स्टाइल्स एट्रीब्यूट होता है, हर एक HTML एलिमेंट के ऊपर एक स्टाइल एट्रीब्यूट होता है, स्टाइल्स नहीं स्टाइल एट्रीब्यूट। तो उसके अंदर हम लोग CSS लिख सकते हैं। तो कोई भी एलिमेंट हो, तुमने मान लो 10-15 एलिमेंट दिए हैं, हर एक के ऊपर तुम जाके एक स्टाइल एट्रीब्यूट दे सकते हो और उसको तुम कलर कर सकते हो या कुछ भी, कोई भी उसके अंदर कोई भी CSS लिख सकते हो। तो जैसे कि मैंने यहाँ पे एक स्टाइल एट्रीब्यूट दिया और यहाँ पे लिख दिया कलर ग्रीन। तो ये कलर प्रॉपर्टी का यूज करके हम लोग text का कलर चेंज करते हैं, बैकग्राउंड कलर नहीं। बैकग्राउंड कलर के लिए दूसरी प्रॉपर्टी होती है, अभी वो वो भी हम लोग देखेंगे, ठीक। तो कलर का यूज करके हम लोग text कलर चेंज करते हैं। अगर हम लोग यहाँ पर आके देखेंगे तो ये होता है text कलर, ठीक। ऐसे मतलब सीधा text का हमारा कलर चेंज हो गया, जो भी हमारा अभी बाय डिफॉल्ट ब्लैक आता है और फिर ये चेंज हो गया। अभी मैंने राइट क्लिक करके ये ओपन ये ओपन डेव टूल्स कर लिया है, मतलब डेव टूल्स ओपन कर लिया है इंस्पेक्ट पे क्लिक करके, ठीक। तो फिर यहाँ पर अगर हम लोग आएंगे इस H1 पे अगर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखो क्लिक करे बिना ही दिख रहा था स्टाइल स्टाइल कलर ग्रीन, ठीक। हम लोग का बाय डिफॉल्ट यहाँ बॉडी पे या इधर सेलेक्टेड होता है, तो अभी मैंने यहाँ H1 पे जब सेलेक्ट किया तो उसका स्टाइल यहाँ पे दिख रहा है, ठीक। तो इसको इनलाइन स्टाइल बोलते हैं और इसको एलिमेंट स्टाइल भी बोल सकते हो, मतलब सीधा उस एलिमेंट के ऊपर लगा है बस, ये किसी और एलिमेंट के ऊपर नहीं लगा है, बस इसी एलिमेंट के ऊपर लगा है H1। अगर मैं इसके नीचे पी टैग एक लिखूं, एक पी टैग लिख के यहाँ पे लॉरम ट्वेंटी कर देता हूँ, लॉरम ट्वेंटी, लॉरम ट्वेंटी करके टैब दबाऊंगा तो ये ऑटोमेटिक कुछ भी नए ट्वेंटी वर्ड्स आ जाएंगे, ठीक। फिर ये अब बहुत लंबा हो गया तो शिफ्ट अल्ट एफ ये करूंगा तो फॉर्मेट हो जाएगा। ये प्रेटियर एक्सटेंशन के द्वारा फॉर्मेट हो रहा है, नहीं तो अगर आप में नहीं हो रहा है तो राइट क्लिक करो, यहाँ पे फॉर्मेट डॉक्यूमेंट कर दो, शिफ्ट अल्ट एफ, यही वाला शॉर्टकट मैंने यूज़ किया है। और फिर अगर उसके बाद भी नहीं हो रहा है तो फिर ये फॉर्मेट डॉक्यूमेंट विथ कर दो, फिर यहाँ पे H T M L, H T M L document formatter या प्रेटियर कोई भी करोगे फॉर्मेट हो जाएगा। थोड़ा थोड़ा अलग अलग तरह से फॉर्मेट करते हैं, तो मैं शिफ्ट अल्ट एफ करके यही फॉर्मेट डॉक्यूमेंट विथ प्रेटियर कर लेता हूँ, ठीक। तो ये मैंने फॉर्मेट कर लिया, तो अब उतना लंबा स्क्रॉल नहीं है, ये दो लाइन में आ गया है ब्रेक होके, ठीक।
तो आ, ये मैंने यहाँ पे अगर सेलेक्ट किया है तो इस पे है text जो भी है इस पे है इसका कलर, ठीक, ग्रीन, लेकिन इस पी टैग पे नहीं है, ठीक। अगर मैं एक और पी टैग लगा दूं यहाँ पे, पी टैग, और इसमें भी लॉरम 50 कर देते हैं, तो ये देखो, तो इस पे भी नहीं है। हम लोगों ने H1 पे दिया है और वो उसी पे अप्लाई हो रहा है। तो इसको बोलते हैं inline styles, या फिर एलिमेंट के ऊपर स्टाइल दिया है, ऐसा बोल सकते हैं। एलिमेंट की स्टाइल, पर्टिकुलर एलिमेंट की स्टाइल है, ठीक। तो ये एक स्टाइल एट्रीब्यूट होता है। हम लोगों ने ग्लोबल एंड कस्टम एट्रीब्यूट में पढ़ा था ये, कि ये स्टाइल एक एट्रीब्यूट होता है, हम लोग इसका यूज करके कुछ भी CSS की स्टाइल से दे सकते हैं। तो ये तो हो गया एक तरीका, ठीक, ये हो गया एक तरीका जिससे हम लोग स्टाइल्स दे सकते हैं, लेकिन ऐसा करके हम लोग देते नहीं हैं। फॉर एग्जांपल अगर मुझे आ, ये दोनों दोनों पी टैग का, दो पी टैग है यहाँ पे, यहाँ पे इसका कलर मुझे लेटर से आ, कुछ कौन सा कलर दे दें, टील दे देते हैं, टील ही मेरे मन में आता है बार बार, ठीक, क्योंकि वही थोड़ा सा अच्छा लगता है। रेड ग्रीन ब्लू दे देंगे तो आंख में लगता है, ठीक। तो चलो रेड दे के देखते हैं, अभी तक हम लोगों ने कभी दिया नहीं है, रेड दे देते हैं। तो style colour is equal to, is equal to नहीं, थोड़ा सा इसका सिंटैक्स अलग होता है, स्टाइल इज इक्वल टू फिर डबल कोट्स कलर कॉलन और यहाँ पे रेड दे दो, मैंने दे दिया रेड रेड, तो ये text का कलर हो गया रेड। तो अगर कलर रेड यहाँ पर हम लोग दे देंगे इस वाले पी एलिमेंट के ऊपर, पी टैग के ऊपर, तो हमारा ये वाला पी टैग का कलर चेंज हो जाएगा, यहाँ पे रेड हो गया है। देखो यहाँ पे अगर सेलेक्ट करेंगे तो इधर भी element style colour is equal to red, colour red ये दिखा रहा है, ठीक। लेकिन ये वाला नहीं चेंज हुआ। अगर मुझे इसको भी करना है तो इसके ऊपर भी स्टाइल लगानी पड़ेगी, ठीक। तो इसको मैं कॉपी कर लेता हूँ, यहाँ पर पेस्ट कर देता हूँ, तो अब ये दोनों का कलर चेंज हो गया। तो अगर मान लो मेरे पास 10 पैराग्राफ एलिमेंट हैं, दसों को कोई कलर देना है, कोई स्टाइल देनी है, कुछ भी करना है, तो मुझे 10 के लिए 10 बार हर एक बार जाके वहाँ पे लगाना पड़ेगा। और coding में एक प्रिंसिपल होता है D R Y, don't repeat yourself. मतलब अगर आपके कोड में कुछ बार बार कोई चीज़ बार बार रिपीट हो रही है, इसका मतलब आप कुछ गड़बड़ कर रहे हैं, आपको ऐसा नहीं करना चाहिए। आपको कोशिश करनी चाहिए कि कम से कम बार में सेम काम अगर कर रहा है कोई भी हमारा कोड, तो एक ही बार लिखें और कई बार काम करें, मतलब हर एक एलिमेंट के लिए काम करें। तो फिर ये वाला मेथड नहीं काम करेगा उस केस में। और नॉर्मली हम लोग ये जब CSS लिखते हैं, ये मेथड नॉर्मली कभी नहीं यूज़ करते हैं। जावास्क्रिप्ट में थोड़ा बहुत कभी कभी यूज़ करते हैं, लेकिन CSS में ऐसा हम लोग कभी नहीं करते हैं। तो फिर कैसे करते हैं, तो उसके लिए दूसरा तरीका होता है, एक होता है स्टाइल टैग। उसको हम लोग यूज़ करके एक ही बार में लिखेंगे और सारे पी टैग पे अप्लाई हो जाएगा। तो आ, कैसे करेंगे, तो वो होता है एक्चुअल CSS. उसमें इस तरह से सिंटैक्स नहीं होता है। तो यहाँ से कलर रेड मैं हटा देता हूँ जितना भी है। तो क्या किया मैंने, पहले एक को सेलेक्ट कर लिया, फिर कंट्रोल डी दबाया है, ठीक। तो कंट्रोल डी दबाया तो दो बार ये है, इसमें इसमें यहाँ पे सेमी कॉलन है, इसलिए इसको नहीं सेलेक्ट किया उसने। तो दो बार इसने सेलेक्ट कर दिया, इसको मैंने हटा दिया, और यहाँ पर इसको भी मैंने सेलेक्ट कर दिया कंट्रोल डी करके, इसको भी हटा दिया, तो सारा स्टाइल गायब हो गया। हम लोग देखेंगे स्टाइल टैग का यूज़ करके कैसे हम लोग एक ही बार में लिख के पूरे हर एक एलिमेंट को कलर दे सकते हैं। तो यहाँ पे एक देंगे स्टाइल टैग, इसको हेड टैग के अंदर दे, देते हैं। ये स्टाइल टैग भी हमारे ब्राउज़र के अंदर नहीं दिखता है, ठीक। लेकिन हम लोग यहाँ पे जिस भी एलिमेंट को स्टाइल करेंगे, किसी का कलर देंगे तो उसका कलर चेंज होगा, ठीक। ये एलिमेंट खुद नहीं दिखेगा, ठीक। तो जैसे कि मुझे पी टैग को आ, कलर देना है कोई, तो इसका सिंटैक्स थोड़ा सा अलग होता है। सिंटैक्स का मतलब इसका लिखने का तरीका एक तरह से अलग होता है। तो मैंने यहाँ पे पी लिखा, फिर मैं ये आ, ये दबाऊंगा, ये करली ब्रैकेट, शिफ्ट के साथ दबाएंगे ब्रैकेट वाला तो ये करली ब्रैकेट बन जाएगा। फिर एंटर मारूंगा, ठीक, और फिर यहाँ पे लिखूंगा कलर कॉलन रेड, इतना लिखना पड़ेगा मुझे। तो ये क्या होता है बेसिकली, इसको बोलते हैं सेलेक्टर, ठीक। इस पे हवर करोगे तो ये देखो सेलेक्टर लिख के आ रहा है। ये स्पेसिफिसिटी ये भूल जाओ, ये बस देखो ये सेलेक्टर है, ठीक। तो इसको ये इसको बोलते हैं एलिमेंट सेलेक्टर। नाम में कुछ नहीं रखा, बस समझ लो ये इसका यूज करके हम लोग इसको सेलेक्ट कर रहे हैं। पी पी जितने भी पेज पे एलिमेंट्स हैं, P P elements, P tags हैं, उनको सेलेक्ट किया जा रहा है यहाँ पे। और फिर उसके बाद फिर ये सिंटैक्स बहुत सिंपल है, कलर रेड, ठीक, इतना बोल दोगे। फिर यहाँ पे आओगे देखो सारे का हो गया चेंज। अब इसके बाद तुम चाहे जितना इसको डुप्लीकेट करते जाओ, अगर मैं इन दोनों लाइन को 10-15 बार कर देता हूँ, ये देखो इतनी बार मैंने डुप्लीकेट कर दिया, तो सारे पे सारे में मतलब मुझे बार बार नहीं देना पड़ रहा है, एक बार मैंने दे दिया है और वो हर एक जगह पे रिफ्लेक्ट हो रहा है। तो इसने क्या किया है, ये जो भी स्टाइल टैग के अंदर हम लोगों ने लिखा है, ये जितने भी पेज पे पी नाम से एलिमेंट हैं, पी टैग एलिमेंट हैं, उनका कलर उनको सेलेक्ट किया उसने और उसका कलर रेड कर दिया है, ठीक। तो तो इस मेथड को बोलते हैं इंटरनल स्टाइल शीट, ठीक। इंटरनल यानी कि ये जो भी हमारी CSS है HTML के अंदर ही लिख रहे हैं अभी भी, इसके पहले भी अंदर लिख रहे थे, लेकिन वो इनलाइन थी। इनलाइन मतलब हर एक एलिमेंट के लाइन में हम लोग लिख रहे थे, सीधा जहाँ पे एलिमेंट लिख रहे थे उधर ही लिख रहे थे। लेकिन ये एक CSS है, ठीक, लेकिन ये इनलाइन नहीं है, ये इंटरनल है, यानी कि HTML के अंदर ही है, ठीक। तो इसको भी नॉर्मली यूज नहीं करते हैं, सिंटैक्स ऐसे ही रहेगा जैसे अभी हम लोग दूसरी फाइल में करेंगे, ठीक। अभी ये जो CSS file क्रिएट करी थी यहाँ पे आके लिखेंगे, तो फिर इस फाइल को, इस CSS file को इससे लिंक करना पड़ेगा। तो ये वाला मेथड भी हम लोग ज़्यादातर यूज़ नहीं करते हैं, बस आपको आइडिया होना चाहिए कि ऐसा होता है, कहीं कहीं आपको दिख जाएगा ऐसे कोड बेसिस में कि यहाँ पे लिंक किया गया है। तो ये वाला तरीका भी नहीं यूज़ करेंगे तो फिर क्या करेंगे, इसको हटा दो। फिर हम लोग एक अलग से CSS की फाइल बनाते हैं, ठीक। अब देखो इसमें करने का क्या वो है, आ, मतलब आ, इसमें अगर मैं इसका ड्रॉबैक बता देता हूँ, कमी। अगर यहाँ पे लिखा है तो मान लो मेरे पास एक पेज नहीं है, दो पेज है, तो तीन पेज है। अबाउट डॉट HTML जैसे कि हम लोगों ने लास्ट वीडियो में क्रिएट किया था about dot H T M L, contact us dot H T M L, contact dot H T M L, और मुझे हर एक पेज पे जो भी पी टैग है उसका कलर मुझे रेड चाहिए, तो मुझे उस हर एक पेज पे जाके, जैसे कि अभी मैं करंटली मैं करके दिखा देता हूँ, जैसे डॉट HTML, ठीक, और उसके अंदर मैं ये पूरा आ, ये इतना पी टैग वाला कॉपी कर लेता हूँ, इतना सारा, ठीक, और फिर यहाँ पे लिखता हूँ मैं एच वन अबाउट अस, ठीक, फिर उसके बाद मैंने पी टैग पेस्ट कर दिया सारा। तो अब ये मेरा इंडेक्स डॉट HTML में तो कलर ठीक है, सारे पी का कलर, पी टैग का कलर जो भी दिया था रेड, क्योंकि यहाँ पे हम लोगों ने दिया है इंडेक्स डॉट HTML में स्टाइल यहाँ पे ऐड किया है, ठीक। अब मुझे अबाउट डॉट इसका भी कलर चेंज करना है, यहाँ पे भी पी टैग का, तो मुझे यहाँ से कॉपी करना पड़ेगा और यहाँ पर डालना पड़ेगा। तो अब अगर मैं अबाउट डॉट HTML में जाऊँ, slash about dot H T M L, तो यहाँ पे कलर चेंज हो गया है। अगर मैं यहाँ पर इसको हटा दूंगा स्टाइल को, तो इसका कलर नहीं चेंज होगा, ठीक। तो यहाँ पे फिर से हम लोग अगेन रिपीट कर रहे हैं। अब उतने उतने छोटे लेवल पे नहीं रिपीट कर रहे हैं जितना इनलाइन स्टाइल पे कर रहे थे, लेकिन थोड़े बड़े लेवल पे भी रिपीट कर रहे हैं। तो फिर उसका जो सबसे अल्टीमेट तरीका होता है, जो कि नॉर्मली यूज करते हैं, वो होता है एक्सटर्नल स्टाइल शीट। हम लोग बाहर से एक CSS file में अपनी स्टाइल्स लिखेंगे कि किसका क्या कलर रहेगा, किसका क्या बैकग्राउंड कलर रहेगा, कौन सी इमेज कैसी रहेगी, इमेज इधर रहेगी, टेक्स्ट उधर रहेगा, सारा कुछ एक external CSS में लिखेंगे। और फिर उसको अगर मुझे ज़रूरत पड़ी तो मैं अबाउट अस में भी लिंक कर दूंगा और इंडेक्स डॉट HTML में भी लिंक कर दूंगा। तो पहले चलो हम लोग यहाँ पे इसको हटा देते हैं, ठीक, इंटरनल स्टाइल को, इंटरनल होती, ठीक। अब हम लोग external CSS लिखेंगे। तो यहाँ पर आ गए, ठीक, यहाँ पे मैंने लिखा सेम चीज़, लिखना वैसे ही है, पी टैग जैसे इंटरनल में लिखे थे वैसे ही लिखना है, लिखना है कि स्टाइल में कोई चेंज नहीं है। इनलाइन में उसका सिंटैक्स थोड़ा सा डिफरेंट होता है, उसमें मतलब हम लोग स्टाइल इज इक्वल टू करके लिखते हैं, उसका थोड़ा सा स्टाइल चेंज होता है। लेकिन यहाँ पर हम लोग यहाँ पे इंटरनल में और एक्सटर्नल में लिखने का स्टाइल सेम है, ठीक। बस यहाँ पे हम लोग सीधा एक CSS file में बाहर लिखते हैं। यहाँ पे कलर अगर मैं रेड कर दूँ और फिर अगर चल के देखेंगे हम लोग about dot H T M L में चलो या तो index dot H T M L में चलो, ये रेड अभी उसलिए दिखा रहा है, एक बार रिलोड कर देंगे तो नहीं दिखाएगा, पुराना कोड था इसीलिए वो ऑलरेडी दिखा रहा था। तो मैंने रिलोड किया, ये मुझे नहीं दिखा रहा क्योंकि मैंने वहाँ से हटा दिया है। तो अब इसको कैसे पता चलेगा कि ये वाली स्टाइल हमें अपने इस पेज पे दिखानी है, अपने इस पेज पे लिंक करनी है, तो मुझे कनेक्ट करना है इसको। तो इसको कैसे कनेक्ट करेंगे, बस तुम्हें टाइप करना है link colon C S S, link C S S लिख के एंटर या टैब दबाओगे, अपने आप तुम्हारी CSS लिंक हो जाएगी। प्रोवाइडेड तुम्हारी ये जो style dot C S S है ये इसका नाम सेम होना चाहिए, ठीक। बाय डिफॉल्ट ये जो नाम देता है link CSS अगर करते हो तो ये स्टाइल डॉट CSS देता है, तो तुम्हारे का भी नाम स्टाइल डॉट CSS होना चाहिए, ठीक। तो मैंने स्टाइल डॉट CSS लिखा था इसलिए ऑटोमेटिक लिंक हो गई, link CSS किया ऑटोमेटिक ये लिंक हो गया। अब देखो यहाँ पे आएंगे तो हमारा ये लिंक हो गया, तो ये हमारा इंडेक्स डॉट HTML तो लिंक हो गया, लेकिन अगर अबाउट डॉट HTML में जाएंगे तो ये अभी भी लिंक नहीं है। अगर रिलोड करेंगे तो ये लिंक नहीं है। तो इसको लिंक करने के लिए भी हमें यहाँ पे जाना होगा, link colon C S S, link C S S किया, लिंक हो गया, बस इतना ही करना है, ठीक। तो इसे नॉर्मली लोग बताते हैं कि कैसे आपको ये लिंक लगाना है, लिंक टैग ओपन करना है, एंगुलर ब्रैकेट फिर क्लोज करना है, उसके अंदर R E L is equal to style, ये सब कुछ ये सब कुछ याद करने की जरूरत नहीं है तुम्हें। बस सीधा लिखो link CSS, बस एक बार मेक श्योर कर लो कि तुम्हारी CSS फाइल का नाम और जो यहाँ पे ये वाली फाइल का नाम और ये वाली फाइल का नाम सेम होना चाहिए। और अगर तुमने इसको किसी फोल्डर में रखा है तो उस फोल्डर का भी पाथ यहाँ पे देना पड़ेगा। आगे जब हम लोग चलेंगे तो फोल्डर के अंदर रख के फिर फोल्डर का कैसे पाथ देते हैं वो भी देखेंगे हम लोग, ठीक। तो यहाँ पे मैंने कर दिया link CSS, तो देखो मेरी CSS लिंक हो गई। मैंने लिखा एक जगह पे, मैंने लिखा यहाँ पर, अगर मैं यहाँ पे कर दूंगा कितने क्या कर दूं, कंट्रोल, अगर इसको हटा के कंट्रोल स्पेस दबाएंगे तो ऑटोमेटिक जितने भी CSS में ऑलरेडी डिफाइंड कलर्स हैं उतने सारे कलर्स आ जाएंगे। तो यहाँ पर मैं कर देता हूँ ब्राउन, ठीक। अरे ये क्या बटन दबा दिया मैंने, ब्राउन कर देते हैं, ठीक। तो कोई भी कलर भी तुम्हें नहीं याद करने की जरूरत है, कोई भी प्रॉपर्टी याद करने की जरूरत नहीं है। उस कंट्रोल स्पेस दबाओगे अपने आप जितनी भी प्रॉपर्टीज होती हैं सारी प्रॉपर्टीज आ जाएंगी। देखो मैंने ब्राउन कर दिया तो ब्राउन आ गया, ये हल्का सा ब्लैक टाइप में ही है ये। थोड़ा सा और अगर कोई कलर देखें, ये कोरल, तो ये देखो हो गया। तो ये इसमें भी चेंज हुआ है और उसमें भी चेंज हुआ है। चेंज मैंने किया है एक जगह पे, लेकिन ये हमारे मल्टीपल पेजेस पे रिफ्लेक्ट हो रहा है क्योंकि हम लोगों ने सेम CSS फाइल को मल्टीपल अपने पेजेस में लिंक कर दिया है, ठीक। तो अभी हम लोग अबाउट डॉट HTML में काम नहीं करेंगे, उसको पड़ा रहने दो किनारे। हम लोग इसी में सीखते हैं थोड़ा सा और भी स्टाइल देके, और यहाँ से इतना इतना ज़्यादा है इसको हटा देते हैं, केवल एक दो पैराग्राफ ही रखेंगे, इसको हटा दो।
यहाँ तक हटा दो सारा, दो तीन पैराग्राफ रहेगा, इतना ठीक है हमारे लिए, ठीक। तो अब इसको about dot H T M L को क्लोज कर देते हैं, यहाँ पी टैग पे आ जाते हैं style dot C S S में। तो ये मैंने क्या किया है, एक external C S S file create की है और उसको लिंक कर दिया अपने इससे, लिंक बोलो या कनेक्ट बोलो, कनेक्ट कर दिया, ज्वाइन कर दिया। तो एक बार थोड़ा सा तो एक बार थोड़ा सा डीपली समझ लेते हैं कि ये कैसे काम कर रहा है, कैसे हमारा ब्राउजर जो है CSS फाइल को लोड कर रहा है, ठीक, और फिर कैसे हम हमारा ब्राउजर उसको डाउनलोड करके दिखा रहा है, उसकी स्टाइल्स को कैसे यूज कर रहा है, ठीक, HTTP request के थ्रू, जैसे हम लोगों ने फर्स्ट वीडियो में देखा था। तो अगर हम लोग नेटवर्क टैब में जाएंगे यहाँ पे, ठीक, इसको एक बार क्लियर करके यहाँ पे जाओ, क्लियर कर दो, यह है क्लियर का बटन, इस पर अगर हवर करोगे क्लियर लिख के आएगा। फिर यहाँ पे अगर रीलोड करेंगे, ठीक, और रीलोड करके इधर देखेंगे तो अभी देखना क्या क्या यहाँ से आएगा। तो मैंने यहाँ पे URL पे रीलोड किया इस पे, तो फिर सबसे पहले क्या हुआ, हमारे ब्राउजर ने सेंड किया रिक्वेस्ट index.html को, ठीक, आ, किसने सेंड किया, ब्राउजर ने, इसीलिए उसका नाम यहाँ पे इनिशिएटर में है अदर, अदर यानी कि ब्राउजर ने रिक्वेस्ट सेंड किया। तो फिर आ, जो हमारा लोकल होस्ट का सर्वर है, अभी इस केस में सर्वर क्या है, हमारा जो ये लाइव सर्वर एक्सटेंशन है उसने सर्वर क्रिएट कर दिया है, ठीक, तो उसने हमारी index.html file को हमारे ब्राउजर में भेज दिया, ठीक। तो ब्राउजर में देखो ये आई है, इस पर अगर क्लिक करेंगे हमारी फाइल को तो यहाँ पे रिस्पॉन्स पे जाएंगे तो ये हमारी फाइल आ गई है, ये वही वाली फाइल है। और फिर ये नीचे स्क्रिप्ट जो लिख के आ रहा है, ये तो मैंने बताया ही था आपको ऑलरेडी कि ये हमारा आ, क्या होता है, लाइव सर्वर का जो एक्सटेंशन है उसने खुद से कोड ऐड किया, उसको इग्नोर कर दो। बाकी यहाँ तक हमारी सेम फाइल है, यहाँ पे लिखा भी है code injected by live server. तो हमारा जो सर्वर है उसने ये file H T M L file send करी है हमारे ब्राउजर के पास, और इसको अगर प्रीव्यू में क्लिक करेंगे तो हमारा जो भी HTML है बिना CSS के कुछ ऐसा दिखता है, ये वाली फाइल index.html बिना CSS के कुछ ऐसी दिखेगी। अब हम लोगों ने CSS भी ऐड कर दी है तो ऐसा कुछ यहाँ पे दिख रहा है, ठीक। यहाँ पे प्रीव्यू में वैसा दिखाता है जैसा कि बिना बिना CSS के दिखता है एकदम से, ठीक। तो फिर अगर इसको क्लोज कर दो, यहाँ पे यहाँ पर देखोगे तो एक क्लोज का बटन है, इसको क्लोज कर दोगे तो फिर नेक्स्ट जो रिक्वेस्ट है वो है index.html, मतलब नेक्स्ट, इसको एक बार क्लोज करो, नेक्स्ट जो रिक्वेस्ट है उसने ये किसने index.html ने रिक्वेस्ट करी है, किसको करी है, एक style.css file को, ठीक। तो उसने style.css file को रिक्वेस्ट भेजी, तो क्या हुआ, देखो ये index.html file आई हमारे ब्राउजर में, ब्राउजर समझना शुरू कर दिया। फिर जब उसको ये ये वाली लाइन मिली link css, तो उसने कहा अच्छा मुझे CSS एक चाहिए, ठीक, वो CSS कहीं पे रखी है, तो उसने इस CSS file पे रिक्वेस्ट भेजी एक, देखो एक HTTP request भेजी, और फिर सर्वर ने रिस्पॉन्ड किया। देखो ये रिक्वेस्ट गई है यहाँ पे, देखो अगर हेडर्स में जाएंगे तो रिक्वेस्ट URL ये है, इस यूआरएल पर हमारा जो ब्राउज़र है उसने रिक्वेस्ट भेजी है। अगर हम लोग खुद से रिक्वेस्ट भेजें, अगर न्यू टैब में जाके यहाँ पे यूआरएल अभी मैंने कॉपी करके पेस्ट किया यहाँ पे, अगर एंटर मारूं तो मुझे वही CSS फाइल दिख रही है, देखो वही एग्जैक्ट जो हम लोगों ने यहाँ पे दिखा लिखा था। तो चाहे हम लोग ब्राउज़र में खुद से उसका यूआरएल डाल के एंटर कर सकते हैं, रिक्वेस्ट भेज भेज सकते हैं और देख सकते हैं फाइल। और इस केस में हमारा HTML जो है उसने रिक्वेस्ट भेजी है, ठीक। तो उसने HTTP request भेजी, फिर रिस्पॉन्स में क्या आया, यहाँ पे फिर से क्लिक करोगे तो देखो रिस्पॉन्स में यही चीज़ आया है। अगर प्रीव्यू में क्लिक करोगे तो भी वही चीज़ दिखा रहा है, ठीक। तो ये पूरा रिस्पॉन्स में CSS फाइल आ गई और फिर ब्राउज़र उसको फिर से अगेन अंडरस्टैंड करके फिर हमारे इसमें दिखा रहा है, ठीक। तो ऐसा पूरा प्रोसेस होता है बिहाइंड द सीन्स. नॉर्मली हम लोग लिंक कर देते हैं, हम लोग को पता नहीं चलता अब लिंक हो गया है, कैसे हो रहा है, कैसे आ रहा है, कैसे जा रहा है। तो अब इस केस में देखो हम लोग को इशू कैसे रिजॉल्व करना है, ठीक। अगर कई बार प्रॉब्लम आ जाती है, लोगों को CSS लिंक करने में ही बहुत मुश्किल आती है। मैंने भी जब स्टार्ट किया था लिंक ही नहीं होता था CSS, ठीक, क्योंकि जैसे मेरी फाइल का नाम है स्टाइल डॉट CSS और मैंने यहाँ पे लिख दिया स्टाइल्स डॉट CSS। अब स्टाइल्स डॉट CSS कर देंगे तो हमारा ये आ ही नहीं रहा है जो भी CSS में हमने हमने लिखा था। ये चीज़ आ रहा है कलर ग्रीन क्योंकि HTML में है। तो अब देखो अब क्या एरर है, तो अब देखो ये रेड कलर में आ गया है, यहाँ पे रेड कलर में। तो अभी इस पे अगर क्लिक करोगे तो failed to failed to load the data ऐसा कुछ बता रहा है। और हेडर्स में जाओगे तो 404 दिखा रहा है, यानी कि इसको ये फाइल नहीं मिली है। तो अगर खुद से तुम इस फाइल पे जाके रिक्वेस्ट भेजोगे, इस पे जाके रिक्वेस्ट भेजोगे तो यहाँ पे भी एरर दे रहा है, can not get styles dot C S S, ठीक। तो तो तुम्हें ये पता चल जाना चाहिए कि ब्राउजर को तुम्हारी CSS फाइल मिल ही नहीं रही है, वो एरर आ रही है वहाँ पे, वो ब्राउजर तक पहुँच ही नहीं रही है। वो रिक्वेस्ट तो भेज रहा है, उसकी गलती नहीं है, HTML की गलती नहीं है, HTML ने रिक्वेस्ट भेज दिया है, ठीक। जहाँ पे तुमने बताया उसको रिक्वेस्ट उसने स्टाइल्स डॉट CSS पे भेज दिया। अब सर्वर के पास वो फाइल है ही नहीं, ये देखो सर्वर के पास वो फाइल स्टाइल्स डॉट CSS है ही नहीं, तो सर्वर को भी नहीं पता अभी कौन सी फाइल पूछ रहा है, उसके पास स्टाइल डॉट CSS है, ठीक। तो तुम्हें ऐसे डिबग करना है अपने कोड को, तुम्हें एक्चुअल में देखना है वो फाइल आ रही है कि नहीं ब्राउजर में। तो यहाँ पे हम लोग कर देंगे स्टाइल डॉट CSS, ये हमारा हो गया फिक्स ऑटोमेटिक। तो ऐसे देखना है कि कैसे काम कर रहा है, कैसे हमारी फाइल आ रही है और कैसे हमारा जो HTML है वो रिक्वेस्ट भेज रहा है, कैसे हमारा ब्राउजर है वो रिक्वेस्ट भेज रहा है। तो ऐसे वेबसाइट्स काम करती हैं हमेशा, ठीक। तो जैसे अभी इसने CSS फाइल को लिंक रिक्वेस्ट भेजा, ऐसे ही किसी भी फाइल को HTML हमारा रिक्वेस्ट भेज सकता है। और केवल HTML ही नहीं, CSS फाइल भी रिक्वेस्ट भेज सकती है। आगे जब हम लोग चलेंगे तो देखेंगे CSS फाइल भी एक HTTP रिक्वेस्ट भेज सकती है और फिर रिस्पॉन्स आएगा ब्राउजर में। तो तो ये ऐसे काम कर रहा है एक्चुअल में, ठीक। CSS हमारा अब लिंक हो गया है। जब हमारा ब्राउज़र HTML को समझेगा, HTML में उसमें HTML का पार्सर होता है, HTML parser बोलते हैं, तो जब इस लाइन पे आएगा तो रिक्वेस्ट भेज देगा और फिर वो CSS file आ जाएगी और ब्राउज़र उसको अंडरस्टैंड करके सारी स्टाइल्स अप्लाई कर देगा। तो अब अगर हम यहाँ पे आके राइट क्लिक करें, इंस्पेक्ट करें, तो हमारा एलिमेंट्स टैब में खुल जाएगा और नीचे यहाँ पे स्टाइल्स आ जाएंगी, ठीक, स्टाइल्स। अब ये अगर इस इसको देखोगे यहाँ पर, ठीक, तो ये दिखा रहा है पी पी टैग और फिर कलर कोरल जो भी है, हाँ ये मतलब ऐसे दिखा रहा है। और फिर यहाँ पे ये ये भी दिखा रहा है कि किस फाइल से ये आ रहा है, ये जो तुम्हारी स्टाइल्स है ये किस फाइल से आ रही है। अगर यहाँ पे क्लिक करोगे तो ये देखो तुम्हारी सोर्सेस टैब में ये खुल जाएगा और वो फाइल दिखाएगी तुम्हारी कि इस फाइल से तुम्हारा ये जो भी आ रहा है कोड जो भी आ रहा है ये यहाँ से आ रहा है तुम्हारी स्टाइल्स, ठीक। ये हमारी यहाँ पे भी फाइल का नाम दिखाता है। और फिर ये यूज़र एजेंट स्टाइल शीट ये क्या होता है, इसको अभी डिस्कस कर लेते हैं, ठीक, ये काफ़ी सही मोमेंट है। तो यूज़र एजेंट स्टाइल शीट होता है ब्राउज़र के द्वारा प्रोवाइड की गई डिफ़ॉल्ट स्टाइल्स, ठीक। तो हर एक ब्राउज़र अपनी कुछ स्टाइल्स प्रोवाइड करते हैं। नॉर्मली आजकल तो सब काफ़ी कोशिश करते हैं हर एक ब्राउज़र सिमिलर स्टाइल्स प्रोवाइड करें। पहले के टाइम में काफ़ी डिफरेंट स्टाइल्स होती थी तो बहुत दिक्कत होती थी, कोई भी एक एलिमेंट इस ब्राउज़र में दूसरी तरह दिखेगा, दूसरे ब्राउज़र में दूसरी तरह दिखेगा। लेकिन अभी सब लोग काफ़ी सिमिलर ही स्टाइल्स प्रोवाइड करते हैं। तो जैसे ये जो भी यूज़र एजेंट स्टाइल शीट है, इसने ये ब्राउज़र ने दी है, ये सारी स्टाइल्स ब्राउज़र ने दी है बाय डिफ़ॉल्ट, ठीक। तो ये देखो इसको बोलते हैं यूज़र एजेंट स्टाइल शीट। ये ब्राउज़र के द्वारा प्रोवाइडेड डिफ़ॉल्ट स्टाइल है जब तुम कोई भी स्टाइल नहीं लगाते हो, ठीक। तो ये इतना CSS खुद से लिख के देता देता है और इसको तुम चेंज भी नहीं कर सकते हो। जैसे अगर एडिट करने की कोशिश करोगे तो नहीं होगा। इस पर अगर डबल डबल क्लिक करके इसको अगर चाहोगे तो चेंज हो सकता है। ऐसा करोगे फिर ये आ जाएगा कलर। आ, ये देखो मैंने कुछ और चेंज कर दिया। तो ये होता है एक्सटर्नल स्टाइल शीट, कैसे हम लोग एक्सटर्नल स्टाइल शीट को लिंक करते हैं। तो हो गए तीन अलग अलग तरीके कैसे हम लोग CSS को लिख सकते हैं अपने HTML के अंदर। पहला था इनलाइन CSS, जो कि हम लोग सीधा टैग के अंदर ही स्टाइल एट्रीब्यूट का यूज करके लिखते हैं। दूसरा था internal styles, जो कि स्टाइल टैग का यूज करके देते हैं, ठीक। और तीसरा था एक्सटर्नल स्टाइल शीट। तो एक्सटर्नल स्टाइल शीट क्या होता है, बाहर हम लोग एक फाइल क्रिएट करते हैं फिर उसको कनेक्ट करते हैं लिंक टैग का यूज करके, मतलब link CSS कर देते हैं, ऑटोमेटिक वो कनेक्ट हो जाता है। हम लोग को बस अपने फाइल का नाम एग्जैक्ट रखना होता है। तो ये तीन तरीकों से हम लोग अपनी CSS की फाइल को लिंक करते हैं। हम लोग कौन सा तरीका यूज करेंगे, एक्सटर्नल स्टाइल शीट। एक्सटर्नल मतलब बाहर हम लोग एक CSS file क्रिएट करेंगे और वहां पे लिखेंगे। इंटरनल कभी कभी हम लोग को आइडिया होना चाहिए ऐसे होता है, कभी अगर जरूरत पड़ेगी तब यूज कर लेंगे, ठीक। नॉर्मली ऐसे यूज करने की जरूरत नहीं होती है।
बाहर वाली स्टाइल शीट को ही हम लोग यूज़ करते हैं। तो हम लोगों ने external CSS को कनेक्ट कर लिया है, तो हम लोग थोड़ी सी प्रॉपर्टीज़ को भी देख लेंगे, ठीक, थोड़ी सी नई प्रॉपर्टीज़ को समझ लेते हैं, ठीक। कोई भी प्रॉपर्टी तुम्हें याद करने की ज़रूरत नहीं है, जो भी मैं बताऊंगा, ठीक, सब कुछ अपने आप तुम्हें गूगल पे मिल जाएगा, गूगल पे बस सर्च करना है, सब कुछ मिल जाएगा आराम से, बस तुम्हें गूगल ही करना सीखना है। तो अभी चलो हमारा जो एच वन टैग है, ठीक, H one tag by default थोड़ा सा मोटा मोटा होके आता है और थोड़ा सा बड़ा होता है, ठीक, नॉर्मल पी टैग से। आ, अपने जो पी टैग है इसको भी अगर हम लोग चाहें कि बड़ा हो जाए तो कैसे करेंगे? तो अगर हम लोग अपने पी टैग को भी चाहें तो स्टाइल देके उसको एच वन की तरह बना सकते हैं, तो कैसे करेंगे? तो बाय डिफ़ॉल्ट जो होता है इसकी font-size, पी टैग की जो font-size होती है वो थोड़ी छोटी होती है, ठीक, वो होती है लगभग सोलह पिक्सल या ऐसा कुछ। तो अगर हम लोग इसको, एक प्रॉपर्टी होती है font-size, font-size, ठीक, font-size सोलह पिक्सल होती है, तो हम, अगर हम लोग चौबीस पिक्सल दे दें तो देखो क्या होगा। अभी देखो बड़ा हुआ ये थोड़ा सा, ठीक। अगर हम लोग इधर आएंगे, इस पर क्लिक करेंगे, स्टाइल्स के अंदर जाएंगे तो यहाँ पे font-size अब दिखा रहा है, ठीक, font-size चौबीस पिक्सल है। इस पर अगर क्लिक करके एक बार और अप एरो दबाएंगे तो देखो ये बढ़ रहा है, इसकी font-size यहाँ पे बढ़ रही है और वैसे हमारा फॉन्ट भी बढ़ रहा है ब्राउजर के अंदर, ठीक। तो ये देखो हम लोगों ने इसको बड़ा कर दिया, ठीक, लगभग थर्टी टू पिक्सल कर दो, ठीक, थर्टी टू पिक्सल कर दिया मैंने। और फिर अब इसको थोड़ा सा मोटा करना है तो उसके लिए होता है font weight, font weight W E I G H T, इधर ही हम लोग लिख सकते हैं। अगर हम लोग जब ये font-size लिखा है ना, इसके पीछे अगर क्लिक करेंगे ऐसे तो ऑटोमेटिकली लिखने का ऑप्शन यहाँ पे दे देगा। तो अगर हम लोग यहाँ पे लिखें font-size, font-size तो ऑलरेडी दे दिया, font-weight, font-weight करेंगे, font-weight बाय डिफॉल्ट जो भी पी टैग होता है उसका font-weight फोर हंड्रेड होता है। यहाँ पे देखोगे हंड्रेड से लेके नाइन हंड्रेड तक फॉन्ट वेट्स होते हैं। ये सब भूल जाओ, नॉर्मल बोल्डर ये सब भूल जाओ, इसकी इसको कोई नहीं यूज़ करता है, ठीक। बस तुम्हें ये हंड्रेड से लेके इतना नाइन हंड्रेड तक होती है। तो इसमें से हम लोग, इसी में से हम लोग एक फॉन्ट चूज़ करते हैं। तो जितना भी कम अगर font-size चूज़ करेंगे, अगर थ्री हंड्रेड कर देंगे तो थ्री हंड्रेड का वो फॉन्ट शायद यहाँ पे अवेलेबल नहीं है, ठीक, इसीलिए और पतला नहीं हो रहा है, नहीं तो और भी पतले हो जाते हैं फॉन्ट्स, ठीक। अगर हम लोग ज़्यादा कर देंगे, जैसे सेवन हंड्रेड कर दिए ना, तो देखो ये मोटा हो गया, हमारे लगभग एच वन की तरह दिख रहा है अभी। ये पी टैग है लेकिन दिख रहा है एच वन की तरह, क्योंकि उतना ही मोटा और उतना ही बड़ा कर दिया हम लोगों ने। तो ये हम लोगों ने देख लिया font-weight प्रॉपर्टी, ठीक। तो अगर हम हम लोगों ने यहाँ पे दे दिया है, लेकिन देखो पेज जैसे ही रिलोड हुआ, यहाँ पे मैंने चेंज किया तो पेज रिलोड होता है, पेज जैसे ही रिलोड हुआ वो चला गया। तो यहाँ पर जो भी लिखते हैं वो परमानेंट नहीं होता, वो जैसे हमारा पेज रिलोड होगा वो गायब हो जाएगा। तो हम लोग यहाँ पर font-weight देते हैं अपने CSS में, font-weight 800, 700 कितना दिया था, 700, तो font-weight 700 दे दिया और इसका font-size कर दो 32 पिक्सल। तो ये दो चीज़ें हम लोगों ने देख ली, ठीक। ये font-size कैसे देते हैं और font-weight कैसे देते हैं। वेट मतलब मुझे अगर पतला करना है, मोटा करना है, ठीक। तो हम लोगों ने देखा था HTML में अगर मुझे कुछ मोटा करना है तो मोटा करने के लिए हमें बोल्ड टैग का यूज़ करना पड़ेगा, लेकिन ऐसा नहीं है। CSS में अगर आप, आप आ गए हैं तो किसी भी चीज़ को मोटा पतला कर सकते हैं, वो पी टैग हो या आ, कोई भी टैग हो, एंकर टैग हो, कुछ भी हो, उसको font-weight दे के मोटा कर सकते हैं, font-size दे के उसका छोटा बड़ा साइज कर सकते हैं। तो ये देखो हम लोगों ने एक पी टैग को एक एच वन की तरह बना दिया। तो जब हम लोग CSS सीख लेते हैं ना तो हर एक चीज़ हमारे कंट्रोल में होती है। हम लोग जिस चीज़ को जैसा चाहें वैसा दिखा सकते हैं। एक एच वन को हम लोग चाहें तो पी टैग की तरह दिखा सकते हैं और पी टैग को चाहें तो एच वन की तरह दिखा सकते हैं। एंकर टैग को चाहें तो हम लोग एच थ्री की तरह दिखा सकते हैं और एच थ्री को चाहें तो एंकर टैग की तरह दिखा सकते हैं। कुछ भी है, मतलब हर एक चीज़ हम लोग एकदम से उल्टा पुल्टा ऊपर नीचे करके सब कुछ चेंज कर सकते हैं, जैसा भी चाहें, एकदम एकदम से फुल कंट्रोल होता है हमारे हाथ में जब हम लोग CSS सीख लेते हैं। तो इसीलिए CSS सीखना बहुत ज़रूरी है। हर एक चीज़ हम लोग की, हम अगर हम लोग को CSS आ जाएगा तो हर एक चीज़ हमारे कंट्रोल में रहेगी। तो अपने कोड में चल के एक बार ये थोड़ा सा पैराग्राफ को हटाते हैं, ठीक। बार बार रिमूव, अरे थोड़ा सा स्क्रॉल करना पड़ रहा है तो मैं इसको हटा देता हूँ, जो लंबा सा पैराग्राफ था, बस हमारे पेज में इतना ही बचा है, ठीक। तो इसको ऐसे ही पड़ा रहने दो। अभी हम लोग इसका थोड़ा सा कंटेंट कम कर देते हैं, बहुत लंबा है, ठीक, दो तीन लाइन का ही कर देते हैं, दो तीन अक्षर यहाँ पे बस इतना ही कर देते हैं, ठीक। अब कुछ एक दो और प्रॉपर्टीज होती हैं उसको देख लेते हैं। जैसे कि अगर हम लोग को आ, किसी भी text के नीचे अंडरलाइन चाहिए तो उसके लिए हमें क्या करना होगा, text-decoration होता है, text-decoration लिखोगे तो text-decoration की जितनी भी वैल्यूज होती हैं वो सारी यहाँ पे आ जाएंगी। तो फिर यहाँ पे अंडरलाइन अगर कर दोगे तो ये देखो text-decoration अंडरलाइन ऑटोमेटिक इसके नीचे अंडरलाइन हो गई, ठीक। ये भी प्रॉपर्टी तुम्हें याद करने की ज़रूरत नहीं है, तुम सीधा गूगल करोगे, यहाँ पे सर्च करोगे how to draw underline, underline in CSS, ठीक। फिर यहाँ पे डब्ल्यू थ्री स्कूल्स के रिजल्ट पे चले जाओ, ये आ गया text-decoration, सीधा आ गया तुम्हें प्रॉपर्टी। तो बस तुम्हें ये पता होना चाहिए तुम करना क्या चाह रहे हो, बस उतने को गूगल पे सर्च करोगे तुम्हारा रिजल्ट तुरंत आ जाएगा और तुम लिख दोगे, ठीक। तो text-decoration ओवरलाइन, अब देखो ओवरलाइन क्या होता है, यहाँ पे अगर कंट्रोल स्पेस दबाएंगे तो इधर भी ओवरलाइन ही दिखा रहा है। तो ओवरलाइन का मतलब होता है, इधर आ जाओ, ये देखो ऊपर लाइन आ रहा है, ठीक। और फिर ये सारी प्रॉपर्टीज चेंज कर करके देख सकते हो तुम। और फिर ये लाइन थ्रू, लाइन थ्रू क्या करता है, बीच से ऐसे पूरा एक लाइन खींच देगा इसके, ठीक। तो अगर तुम्हें ऐसा कभी स्टाइल करने की ज़रूरत है तो ये लाइन थ्रू यूज़ कर सकते हो। अगर तुम चाहते हो यहाँ पे एक बीच में लाइन आ जाए तो लाइन थ्रू दे सकते हो, बीच में से कट बन के आ जाएगा, ठीक। और अगर तुम चाहते हो कि नीचे वो वेवी, मतलब वो एक यहाँ पे वेवी का ऑप्शन है, ठीक, तो ये क्या होता है, ये, ये क्या करेगा, नीचे तुम्हारे वेवी करके आ जाएगा, ठीक। तो अगर चल के देखोगे तो यहाँ पे कुछ दिख नहीं रहा है, ठीक, नीचे वैसे वेब बन के आ जाना चाहिए। तो ये कैसे आएगा, इसके लिए आ, देखो अगर यहाँ पे चल के आओगे, इस पर क्लिक करके देखो तो इस पर कहाँ गया, ये पी टैग है ना, तो इस पर text-decoration जो है ये एक शॉर्टकट है, एक शॉर्ट फॉर्म है, इसके अंदर मल्टीपल प्रॉपर्टीज होती हैं। अगर यहाँ पे जो ये एरो टाइप में इस पर क्लिक करोगे, एक बार क्लिक हो जा, ये क्लिक कर दिया तो ये ओपन हो गया। इसमें इसके अंदर देखो मल्टीपल प्रॉपर्टीज हैं, ये थोड़ा सा बड़ा कर देता हूँ। इसके अंदर देखो कई सारी प्रॉपर्टीज हैं, ये फिर से खोलना पड़ेगा। हाँ, तो text-decoration लाइन, ठीक, तो ये जो पहली वैल्यू है इसके अंदर text-decoration लाइन है, text-decoration थिकनेस है, text-decoration स्टाइल है। तो स्टाइल जो है वो भी अप्लाई हुआ है, ठीक। तो हमें वो भी बताना पड़ेगा, ये हमें ऊपर चाहिए कि नीचे चाहिए, तो वही अंडरलाइन, ठीक, ये अंडरलाइन भी लिखना पड़ेगा तो आएगा, मतलब हमारे नीचे आ जाएगा ये। अगर यहाँ पे ओवरलाइन कर दोगे तो ये कहाँ गया ओवरलाइन, तो ये वे भी रहेगा लेकिन ऊपर आ जाएगा, ठीक। तो ये ये भी चीज़ बताना पड़ेगा। तो देखो अगर हम लोग अंडरलाइन कर देते हैं तो यहाँ पर इसकी ये वाली प्रॉपर्टी भी आ जाएगी। देखो बाय डिफ़ॉल्ट इनिशियल होता है, इनिशियल यानी कि इनिशियल का मतलब कि स्टार्ट में जो भी प्रॉपर्टीज़ होती हैं बाय डिफ़ॉल्ट ब्राउज़र के द्वारा प्रोवाइडेड, ठीक, वो सारी स्टाइल इनिशियल ऐसे करके आती हैं। और फिर ये देखो स्टाइल है वेवी, और फिर text-decoration लाइन, मतलब ये तुम्हें लाइन कहाँ चाहिए, ऊपर चाहिए नीचे चाहिए, ये है अंडरलाइन, ठीक। तो तो ये होता है text-decoration एक शॉर्टकट प्रॉपर्टी, ठीक। तो नॉर्मली हम लोग ऐसे text-decoration ही करके दे देते हैं और हमें ऐसा करने की ज़रूरत भी नहीं पड़ती है, बस मैंने बता दिया क्योंकि ये एग्जिस्ट करती है। हम लोग इसका यूज़ कहाँ करते हैं मेनली नॉर्मली, जैसे अगर मैंने यहाँ पे एक एंकर टैग लगाया, मान लो मैंने यहाँ पे एक एंकर टैग लगाया, यहाँ पे मैंने दे दिया about.html का लिंक, फिर यहाँ पे अबाउट अस कर दिया, तो फिर यहाँ पर ये अंडरलाइन आ रही है। एक बार इसको चल के कमेंट कर दें, ठीक, यहाँ पे कमेंट कर सकते हैं, जिससे हम लोगों ने HTML में सीखा था कमेंट्स कैसे करते हैं, वैसे CSS में या किसी भी लैंग्वेज में वैसे ही कमेंट कर सकते हैं। कंट्रोल स्लैश दबाएंगे वो लाइन कमेंट, अब ये लाइन हमारा जो text-decoration वाली लाइन थी वो लाइन गायब हो गई है, ठीक, उसके जगह पे आ, मतलब ये कमेंट आउट हो गया है, तो ब्राउज़र उसको आ, जब उस लाइन को देखेगा तो उसको इग्नोर कर देता है, ठीक। तो ये मैंने कर दिया कमेंट कंट्रोल स्लैश दबा के।
अब देखो ये मेरा एंकर टैग है, ठीक, तो इसका मुझे जो ये अंडरलाइन है इसको हटाना है, तो ये कैसे हटाएंगे, तो वो तुम अगर भूल जाओ तो सीधा गूगल पे सर्च कर लो, ठीक, how to remove underline from link in CSS, ठीक, ऐसे तो आ, ये रिजल्ट आएगा, ठीक। तो ये रिजल्ट आ गया। तो ज़्यादातर जब क्वेश्चन और आंसर की बात होती है, ठीक, क्वेश्चन जैसे तुम पूछ रहे हो how to remove, तो उस केस में हो सकता है डब्ल्यू थ्री स्कूल्स में उतने सही रिजल्ट्स ना दिखें, उस केस में तुम्हें स्टैक ओवरफ्लो जाना है, स्टैक ओवरफ्लो का आंसर, ठीक। तो ये देखो यहाँ पे स्टैक ओवरफ्लो का आंसर है, यहाँ पे लोग क्वेश्चंस पूछ के पूछते हैं, ठीक, remove blue line blue underline from link, फिर इसका आंसर होगा नीचे, देखो यह है text-decoration नन किए हैं, तो यहाँ पे जो ग्रीन कलर का टिक मार्क रहेगा इसका मतलब जिस बंदे ने पूछा है और जिस बंदे ने पूछा है उसका सॉल्यूशन इस वाला आंसर से हो गया, तो वो बंदा उसको अप्रूव कर देता है, तो यहाँ पे वो ग्रीन कलर का टिक हो जाता है। तो ये स्टैक ओवरफ्लो हम लोग की बहुत हेल्पफुल, हम लोग के लिए बहुत हेल्पफुल साइट रहेगी। कोई भी चीज़ हम लोग को दिक्कत होगी हम लोग यहीं पे आके देखेंगे स्टैक ओवरफ्लो में। तो यहाँ पर text-decoration हम लोग अगर नन कर देंगे तो कैसे करेंगे, एंकर टैग को सेलेक्ट करेंगे, इसको बोलते हैं सेलेक्टर, ठीक, फिर एक करली ब्रैकेट लगाएंगे, इस चीज़ को बोलते हैं सेलेक्टर। ये हमारा पेज पे जितने भी एंकर टैग होंगे सबको सेलेक्ट कर लेगा एक ही बार में, ठीक। और फिर यहाँ पे डाल देंगे text-decoration, और ये डालने की भी ज़रूरत नहीं, सीधा यहाँ से कॉपी करो, ठीक, फिर तुम्हें आंसर मिला और यहाँ पे पेस्ट कर दो, ये text-decoration नन हो गया। अब हम लोग चल के अगर अपने इसमें देखेंगे तो वो अंडरलाइन गायब हो गई, यहाँ से वो अंडरलाइन गायब हो गई, देखो। तो ऐसे इस केस में हम लोग text-decoration यूज़ करते हैं, नॉर्मली अंडरलाइन देने के लिए यूज़ नहीं करते हैं। तो ये हो गया text-decoration नन। अब एक चीज़ और है फॉन्ट फैमिली। तो फॉन्ट फैमिली क्या होता है, फॉन्ट फैमिली अगर तुम ऐसे अलग अलग तरह के फॉन्ट स्टाइल्स होते हैं, तो अगर मैं यहाँ पे देखूँ तो बहुत सारे स्टाइल्स आ रहे हैं, ठीक। तो अगर मैं यहाँ पे जैसे कर्सिव कर देता हूँ तो भी देखना इसका स्टाइल चेंज हो जाएगा, ये देखो हल्का अलग हो गया, थोड़ा सा सुंदर लग रहा है, डिफरेंट दिख रहा है। तो ऐसे तुम आ, करके देख सकते हो, फॉन्ट फैमिली अलग अलग। ये सेरिफ है, सैंस सेरिफ है, बाय डिफ़ॉल्ट जो फॉन्ट फॉन्ट फैमिली होती है वो सेरिफ होती है, ठीक है। सेरिफ में ऐसे मैंने बताया था पिछली वीडियो में, ऐसे हल्का पूंछ पूंछ टाइप में लिखना लिखा रह, निकला रहता है, और इसमें सेरिफ सैंस सेरिफ में कुछ नहीं रहता है, सीधा एंड हो जाती है।
तो और भी और भी कुछ प्रॉपर्टीज़ होती हैं। एक होता है टेक्स्ट अलाइन सेंटर, ठीक। तो अगर मुझे टेक्स्ट को सेंटर करना है, टेक्स्ट अलाइन सेंटर कर देंगे तो हमारा ये जो टैग, ये जो टेक्स्ट है पूरा, ये ये सेंटर में आ जाएगा। हम लोगों ने किसके ऊपर दिया है, पी टैग के ऊपर टेक्स्ट अलाइन सेंटर दिया है। तो हमारा ये पूरा पी टैग के अंदर जितने भी जितना भी टेक्स्ट था सारा कुछ सेंटर में आ गया है, ठीक। तो इस तरह से हम लोग चाहें तो अपने कोई भी टेक्स्ट को सेंटर में अगर लाना चाहें तो ऐसे सेंटर कर सकते हैं। तो इस वीडियो में हम लोगों ने बेसिकली क्या देखा, कैसे हम लोग अपने HTML के अंदर CSS लिंक कर सकते हैं, बाहर वाली CSS कैसे अंदर वाली CSS लिंक करते हैं। तीन तरह की तीन तरह से हम लोग CSS लिख सकते हैं। इंटरनल, सबसे पहला इनलाइन, इंटरनल और फिर एक्सटर्नल। तो हम लोग नॉर्मली अभी करंटली जो यूज़ कर रहे हैं ये external CSS है, ठीक। और फिर हम लोगों ने कुछ फॉन्ट को मैनिपुलेट करने के लिए, फॉन्ट को चेंज करने के लिए हम कुछ प्रॉपर्टीज़ डिस्कस की हम लोग। तो ये font-size हम लोग डिस्कस किया, फॉन्ट का कलर चेंज करने के लिए कैसे कलर चेंज करेंगे वो डिस्कस किया, और फिर ये font-weight कैसे करेंगे, कैसे उसको मोटा पतला करेंगे ये डिस्कस किया। फॉन्ट फैमिली यानी कि फॉन्ट किस तरह का रहेगा वो भी डिस्कस किया, और फिर फॉन्ट को यानी टेक्स्ट को कैसे सेंटर में करेंगे वो भी डिस्कस किया। एक और भी होती है, अगर तुम चाहो तो कर सकते हो, फॉन्ट स्टाइल, साइज नहीं, style, font style, style italic. तो ये देखो इटैलिक हो गया, बिना आई टैग का यूज़ करके हम लोगों ने इटैलिक कर लिया। यहाँ पे इतना ईजी है CSS को यूज़ करके करना, हम लोग को आई टैग यूज़ करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ी। और फिर भी और भी इसकी ऑब्लिक, ये कभी मैंने यूज़ नहीं किया, इटैलिक जैसा ही दिख रहा है, थोड़ा बहुत कोई डिफरेंस होगा, मुझे भी आइडिया नहीं है क्या है, नॉर्मली इटैलिक ही यूज़ करते हैं। तो आ, ये हम लोगों ने कुछ फॉन्ट से रिलेटेड यानी कि टेक्स्ट को चेंज करने के लिए जो भी प्रॉपर्टी बेसिक होती हैं वो सब हम लोगों ने सीखी हैं। अब नेक्स्ट वीडियो में हम लोग देखेंगे कैसे बैकग्राउंड कलर चेंज कर सकते हैं, कलर के क्या क्या डिफरेंट फॉर्मेट्स होते हैं। जैसे कि अभी हम लोगों ने बस केवल कुछ स्पेशल नाम होते हैं, बस यही हम लोगों ने देना सीखा है, इसके अंदर जो भी नाम है तो बस इतना ही कलर नहीं, इसके अलावा भी हम लोग बहुत सारे कलर्स दे सकते हैं। अलग अलग कलर के फॉर्मेट्स होते हैं, हेक्साडेसिमल, RGB, HSL। तो ये सारे फॉर्मेट्स हम लोग देखेंगे कैसे अलग अलग कलर के फॉर्मेट्स होते हैं। फिर हम लोग देखेंगे ये अभी हम लोगों ने ये जो सेलेक्टर यूज़ किया है एलिमेंट सेलेक्टर, मतलब एलिमेंट का नाम यहाँ पे बता दो, फिर उस पर सारी स्टाइल सप्लाई हो जाती हैं। इसके अलावा भी बहुत सारे सेलेक्टर्स होते हैं, वो हम लोग स्टडी करेंगे। तो आगे हम लोग की काफ़ी अच्छी जर्नी होने वाली है CSS के लिए। हम लोग बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स भी बनाएंगे, एक बार थोड़ा basic CSS सीख लेंगे। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।